किसान साथियों नमस्कार, आप सबका एक बार फिर हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, इस जो विषय मैं अब चुन रहा हूं उस पर मैंने कई वीडियो बनाई हुई है, लेकिन जो नए किसान जुड़ते हैं उनके लिए मैं एक और वीडियो बना रहा हूं। ये वीडियो है जो दो माह तक के पौधे हैं उनमें क्या कार्य करने हैं और किस प्रकार पहली कटिंग करनी है। किसान साथियों, ये जो पौधा आप देख रहे हैं, ये पौधा हमने जुलाई के पाँच या पाँच जुलाई के आसपास लगाया था। ये लगभग डेढ़ माह का पौधा हो चुका है। ये इलाहाबाद सफ़ेदे का पौधा है। अब इसमें मैं दिखाऊंगा कि हम क्या-क्या कार्य कर चुके और क्या काम करेंगे।
किसान साथियों,
पहला ये है कि लगाते ही हम इसमें दो ये बंद देते हैं, एक ये ग्राफ्ट से नीचे और एक ये ग्राफ्ट के ऊपर, ताकि पौधा हवा में हिले नहीं और ये भी नहीं हिले। दूसरा कार्य ये है कि हमने देखे थोड़ी-थोड़ी मिट्टी चढ़ाई हुई है। जब हमने पानी दिया तो इसके तने में पानी नहीं जाएगा। अब इसके अलावा हमने क्या किया कि मेरे पौधे में मैं चेक किया और एक माह बाद ही ये मेरी ग्राफ्टिंग जुड़ गई थी, इसलिए मैंने इसकी पन्नी हटा दी। ये सब कार्य आप भी करें। अब आइए इस पौधे की करते हैं पहली कटिंग। किसान साथियों, ये जो मेरे पास ये डंडी है ये दो फीट की है और मैं बताता हूँ कि पहली कटिंग दो फीट पर होती है। अब ये दो फीट कहाँ से नापते हैं आज मैं आपको ये बताऊंगा। ये देखिए, ये पौधा यहाँ पर है लेकिन इसका समतल यहाँ पर है, तो हम इसको यहाँ पर रखेंगे डंडी को, और देखिए हम देखेंगे कि पौधा कितना बड़ा है। ये बन गया हमारा यहाँ पर दो फीट, और दो फीट पर ऊपर जाकर हमने इसको, ये मेरा कटर है, इसे मैंने सैनिटाइज कर लिया और हम दो फीट पर इसको यहाँ से उड़ा देंगे। किसान साथियों, बहुत बुरा लगता है पौधे की कटिंग करना, लेकिन इसकी सुरक्षा और कैनोपी के लिए बहुत ज़रूरी है। अब इसमें दूसरा काम क्या करना है? दूसरा काम ये करना है कि पौधे की ऊंचाई से डेढ़ फीट तक, ये देखिए डेढ़ फीट लगभग यहाँ पर होगी, हमें कोई भी शाखा नहीं रखनी है, यानी यहाँ से डेढ़ फीट तक हमें कोई भी शाखा नहीं रखनी है। अब इसमें जो शाखा निकल रही है ये वाली, हम इसको भी हटा देंगे, ये हटा दी। एक ये शाखा निकल रही है, इसको भी हम हटा देंगे। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ देखिए, एक अपवाद है कि इसमें जो हमारी ये ऊपर की ग्राफ्ट थी, इसमें से दो डंडियाँ चली है, एक इधर को एक इधर को, ये दोनों, ये ध्यान रखिए। अगर ये नीचे होती तो हम इसको हटा देते, एक ही रखते, वो भी आपको दिखाऊंगा। लेकिन ये दोनों चली हैं, ये स्वस्थ है, हम इसको रखेंगे और ये हमारा ऐसे यू की शेप लेके पौधा चलेगा।
अब इस कटिंग का प्रत्येक कार्य में आप ये सीखिए कि हम ये कटिंग क्यों करते हैं। इस पौधे की हमने ऊपर को बढ़वार रोक दी है। अब जब बढ़वार रोक दी है तो आप ध्यान से देखिए, इसमें एक एक ये कल्ला चल रहा है इस डायरेक्शन में, ये है मेरी साउथ की डायरेक्शन, ये मेरी ये मेरी नॉर्थ की डायरेक्शन है और ये मेरी साउथ की डायरेक्शन, दो कल्ले चल रहे हैं। यहाँ से और कल्ले चलेंगे और जब वे कल्ले चलेंगे और यहाँ से भी दो कल्ले ऊपर की तरफ चलेंगे और जब यहाँ से कल्ले चलेंगे तो जितने भी शाखाएं हैं हम जैसे ये वाली दोनों शाखाएं रखेंगे और दो शाखाएं इस प्रकार चयन करेंगे। जब वे बड़ी हो जाएंगी तो फरवरी में उनकी हम कटिंग करेंगे, वो होगी हमारी दूसरी कटिंग। किसान साथियों, बीच में आपको ये ध्यान रखना है कि अगर इसमें नीचे जो ये बीजू पौधा है, जो ग्राफ्ट से नीचे का जो भी कल्ला निकले उसको हटाते रहना है और डेढ़ फुट तक जो भी कल्ला आएगा उसको भी हटाते रहना है। अगर ये कार्य करेंगे तो आपको पौधा बहुत तेज़ी से चलेगा। किसान साथियों, एक चीज़ और देखिए कि मैंने यहाँ पर इसे ध्यान से देखिए, थोड़ी सी मिट्टी चढ़ाई हुई है ताकि पौधे की जड़ में पानी ना दे। और इस एरिए में मैंने ये जो ये एरिया, ये अंदर का घेरा है और ये बाहर का, इस एरिए में मैंने खुदवा कर इसमें प्रोम लगभग पाँच किलो प्रोम और 200 ग्राम नीम की खली इसमें डलवाई है। और अभी दो दिन पहले मैंने इस पर 19-19 का स्प्रे किया है ताकि पौधा वृद्धि ले। किसान साथियों, एक होती है वेजिटेटिव ग्रोथ, जिसे हम कहते हैं वानस्पतिक वृद्धि। वानस्पतिक वृद्धि में हमें पौधे का आकार बढ़ाना होता है और जब हम फल लेते हैं तब हमें वानस्पतिक वृद्धि को थोड़ा रोकना होता है, जिससे कि उस पर फूल आएँ और फल आएँ। इस समय हमें वानस्पतिक वृद्धि की ज़रूरत होती है और इस टाइम पौधों में आपको नाइट्रोजन की बहुत आवश्यकता होती है, क्योंकि अब धीरे धीरे पंद्रह दिन बाद ठंड बढ़ने लगेगी और ठंड में पौधों का विकास रुक जाता है, इसलिए हमें नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। तो आप 19 19 19 एनपीके का माह में एक बार पाँच ग्राम प्रति लीटर घोलकर अपने पौधे पर छिड़काव करें। बाकी आपने खाद दे दिया है, पौधा बहुत स्वस्थ चलेगा। आइए एक और पौधा देखते हैं। ये देखिए, ये हमारी कार्यकर्ता हैं। कुछ लोग कहते हैं कि नौकर बोलते हैं उनको, मैं तो इन्हें प्यार से नौकर ही बोलता हूँ, कोई ध्यान ही नहीं रखता। और ये बबीता ये सब काम करती है, जैसे इसको सिखाया हुआ है कि नीचे इसमें बांध दो। ये पौधा छोटा था इसलिए हमने इसमें नहीं बांधा। और ये देखिए, ये ये देखिए नीचे, ये जो ये कल्ला है ये बहुत एनर्जी लेते हैं, इनको हम हटा देते हैं, इनको ऐसे ही हाथ से हटा दीजिए। अब ये पौधा इतना बड़ा नहीं है, इसकी जो ये शाखाएँ थी ये यहाँ से फंगस के कारण सूख गई है और इसकी कटिंग अपने आप हो गई है। अब ये पौधे जो चल रहे हैं ये डेढ़ फीट से जो नीचे के हैं इनको हम हटा देंगे। ये देखिए किसान साथियों, इसमें कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अब ये जो पौधा चलेगा, अब ये हमारी जो बबीता जी हैं ये इस पर एक रस्सी यहाँ से ऐसे बांध देंगी ताकि ये पौधा सीधा रहे और ये अपने आप फुटान ले लेगा और पौधा सीख ठीक हो जाएगा। आइए एक और पौधा दिखाते हैं।
किसान साथियों, इसका भी किसी कारण से टूट गया था। मेरे इसमें लगभग मैंने 40 पौधे लगाए हैं, एक भी पौधा नहीं मरा है। इसे फिर इसी प्रकार, चूँकि पौधा छोटा था, हमने इसमें कुछ नहीं किया, ये कर दिया। और जब इसको साफ़ करते रहेंगे, और हमारी जो ये बबीता जी है, इनका एक काम है कि ये हर तीन चार दिन में इन छोटे पौधों में घूमती हैं और नीचे जो भी इसकी ये शाखाएं होती हैं उनको हटाती रहती हैं। और देखिए ये कितना अच्छा चल पड़ा। जब ये दो फीट का हो जाएगा एक माह बाद हम इस पर भी कटिंग करेंगे। आइए एक और मैं पौधा दिखाता हूँ। किसान साथियों, कभी-कभी काम करते हुए कुछ ना कुछ दुर्घटनाएं हो जाती हैं और पौधा इनका शिकार होता है। ये देखिए, यहाँ से काम करते किसी तरह से ये कट गया होगा तो हम इसको, ये टूट गया होगा, हो जाता है कभी-कभी। जो लोग काम करते हैं गलती भी उन्हीं से होती है, जो काम ही नहीं करता उससे कभी गलती होगी ही नहीं। तो इसको हम यहाँ से काट देंगे। ये ध्यान रखिए, कोई भी सूखी हुई शाखा आप न रखें, इससे बीमारी आती है, फंगस आती है। अब हमने काट दिया, अब आप देखना ये पौधा कितना अच्छा चलेगा। ये जो नीचे की जड़ है इसको हटा दीजिए। ये देखिए रस्सी यहाँ बंधी हुई है, यहाँ बंधी हुई है, और अभी थोड़े दिनों में इसमें बहुत अच्छे कल्ले चलेंगे। आइए एक और, ये देखो ये पौधा कितना बड़ा हो गया, ये देखिए। तो हम थोड़ा सा इसमें लालच में आ गए और हम इसको यहाँ की बजाय यहाँ से कटिंग करेंगे। ये हमने कटिंग कर दी। दो कल्ले हमें ये मिल गए और दो चार यहाँ से मिलेंगे और डेढ़ फुट तक के सभी कल्ले हम हटा देंगे और ये पौधा हमारा बहुत अच्छा चलेगा। ऐसा नहीं है दो ही फीट पे, दो फीट में दो इंच ज़्यादा भी हो गया या तीन इंच ज़्यादा भी हो गया। तो किसान साथियों, इस प्रकार आप पहली कटिंग करिए, पौधों की देख रेख करिए। आइए मैं आपको एक झलकी दिखाता हूँ अपने एप्पल बेर। किसान साथियों, आपने मेरा एप्पल बेर की वीडियो देखी थी और वो वीडियो अब तक की सबसे अधिक देखे जाने वाली वीडियो इतने कम समय में हुई मेरी जो है ना। ये देखें तीन पौधे हैं और आज मैं आपको दिखाता हूँ कि अब इसमें फूल बनने शुरू हो गए हैं। आइए थोड़ा सा देखिए, ये देखिए फूल बनने शुरू हो गए हैं। किसान साथियों, इसके फूल बहुत नाजुक होते हैं। अगर फूल के समय बहुत ज़ोरों से बारिश हो जाए तो काफ़ी फूल गिर जाते हैं। मेरे एक साथी ने बताया कि ये जो आपने डंडी लगाई है ये पर्याप्त नहीं है और आपको इसको थोड़ा और करना होगा, ऊपर से बांधना होगा। देखिए पौधे नीचे आ रहे हैं, ये देखिए। और जब इस पर कम से कम भी 50 बेर आएंगे, जब इस पर बेर आएंगे तो ये नीचे चले जाएगी। मैं इसको किस प्रकार बांधूंगा वो भी मैं वीडियो दिखाऊंगा। उसके लिए एक प्लास्टिक की लगभग आधे इंच चौड़ी सफ़ेद सी पत्ती आती है और उससे मैं इनको बांध दूंगा, जो मुझे एक मेरे साथी ने बताया है। तो ये है मेरे एप्पल बेर की प्रोग्रेस।
किसान साथियों, मैंने आपको अमरूद में जो मेरे डेढ़ माह के हैं क्या कार्य कर रहे हैं वो सब बताया है। आप भी करिए और पौधों का ध्यान रखिए। एक बात का बहुत ध्यान रखिए, मैं फिर कहता हूँ, बागवानी खेती नहीं है। बागवानी में हर तीन दिन में अपने बाग में जाइए। अगर तीन दिन में कोई समस्या है किसी को वहाँ पर सिखाइए और कम से कम पहले वर्ष एक साल तक प्रत्येक सप्ताह अपने बाग में जाइए, पौधों को देखिए बढ़ते हुए, बहुत अच्छे लगते हैं। जैसे घर में बच्चे बढ़ते हैं उसी तरह एक बार आपको प्रेम हो गया तो आप बागवानी में अवश्य सक्सेसफुल हैं। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट में लिखें और एक मेरा निवेदन फिर ध्यान रखें कि मुझे कॉल कम से कम करें। मुझे आप व्हाट्सएप पर जो मैं नंबर दे रहा हूँ उस पर अपनी समस्या लिखकर या क्या जानकारी चाहते हैं उसे पूर्ण रूप से लिखें। अगर आप पूर्ण रूप से समस्या लिखेंगे तो मैं उत्तर अवश्य दूंगा या कॉल करूंगा और कुछ भाइयों को इसका तजुर्बा भी होगा, उन्हें पता होगा कि त्यागी जी कॉल भी करते हैं। उनको कॉल नहीं करता या उत्तर नहीं देता जो आधी जानकारी होती है, क्योंकि मेरे पास इतना समय नहीं होता है। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।